होने के बाद सबसे पहले आप लोगों को बस स्टॉप की तरफ जाना है, फिर बस वाले आइकन पर क्लिक करके रेजिडेंटल एरिया पर क्लिक करना है, कस्टमर के पास जाना है, फिर डायलॉग पर क्लिक कर देना है, फिर टू बार्गेन पर क्लिक करके आप लोगों को अपनी प्राइस को यहाँ पर लिख देना है। अगर वो उस प्राइस से सेटिस्फाई होगा तो आप लोगों को सेल कर देगा। फिर टो वाले आइकन पर क्लिक करना है, फिर एग्री पर क्लिक कर देना है, फिर दोबारा से बस स्टॉप पर वापसी आना है, बस वाले आइकन पर क्लिक करके कार showroom पर क्लिक कर देना है, फिर कार की तरफ जाना है, ड्राइव वाले आइकन पर क्लिक करना है और कार को अच्छी तरीके से पार्क कर देना है। उसके बाद ऑफिस की तरफ जाना है, कंप्यूटर वाले आइकन पर क्लिक कर देना है, फिर सेल कार पर क्लिक करना है, फिर सेल पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप लोगों को अपनी प्राइस लिख देनी है, फिर पुट अप फॉर सेल पर क्लिक कर देना है। तो मैंने कार 4200 में परचेज करी थी और इसने 4850 की ऑफर करी है, तो मैं इसको सेल कर देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से आप लोग मोबाइल में car for sale simulator खेल सकते हैं। तो ये जो गेम है अभी अर्ली एक्सेस है, इसमें और भी अपडेट आनी है अभी, जैसे कि कार मार्केट वगैरह की अपडेट इसमें आने वाली हैं। इस वजह से जो इसका लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड नहीं कर सकता हूँ। तो आप लोगों को प्ले स्टोर को ओपन करना है, फिर आप लोगों को सर्च करना है car For Trade. उसके बाद जो सबसे पहला गेम आएगा तो इसी गेम को आप लोगों को इंस्टॉल कर लेना है। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। ऐसे ही और अच्छी वीडियोस के लिए इस वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।